ओके, तो स्टार्ट करते हैं सेशन और OSPF routing protocol cover करते हैं। OSPF routing protocol के लिए एक छोटा सा लैब यहाँ पे आप सबसे पहले बना लो। तो कोई भी लैब दो तीन चार राउटर को लेकर बना लो, है ना। तो मैं यहाँ पे राउटर वन टू थ्री फोर फाइव और भी जितने राउटर लेना हो ले लो, और इन सभी को मैंने कनेक्ट कर दिया। और I think इधर से पाथ देने की ज़रूरत नहीं है, बट ठीक है, हमारे पास रहने दो ऐसे ही। ये एक कनेक्शन है। और उसके बाद कुछ क्लाइंट्स वगैरह भी हम ऐड कर देते हैं, इधर भी, इधर भी, इधर भी, और इधर भी, और यहाँ पर भी, और यहाँ पर भी, ठीक है। और मान लिया यहाँ पे हमें ज़रूरत पड़ेगी डिफरेंट डिफरेंट एरिया की, तो ये एरिया वन लेते हैं, ये एरिया ज़ीरो लेते हैं, ये एरिया टू लेते हैं, और ये एरिया ज़ीरो लेते हैं, ठीक है। ये डायग्राम समझ में आया क्या लिखा है किधर? ये हमारे पास एक डायग्राम है, ठीक है। और कोई भी आईपी प्लान कर सकते हो। फॉर एग्जांपल के लिए इधर मैंने ले लिया one ninety two one sixty eight hundred dot one, और इधर के लिए मैंने ले लिया one dot one dot one dot one, और इधर मैंने ले रखा है one dot one dot one dot two. Okay, तो ये हमारा जो आईपी है इसके लिए है।
इसके लिए प्लान कर लेते हैं two dot two dot two dot one, और इधर हम लोग two dot two dot two dot two, और इधर हमारे पास है one seventy two one sixty eight zero dot one, और इसके लिए है टेन जीरो जीरो वन, और इधर हमारे पास है टेन जीरो जीरो टू, इधर हमारे पास है इलेवन जीरो जीरो वन, इधर हमारे पास है eleven zero zero two, twelve zero zero one, और इधर है ट्वेल्व जीरो जीरो टू, और इधर है थर्टीन जीरो जीरो वन, और इधर होस्ट है थर्टीन जीरो जीरो टू, और इधर है one ninety two one sixty eight hundred dot one ten. ठीक है, ये ये हमारे पास एक टोपोलॉजी है, इसी के बिहाफ पर हमारा कॉन्फ़िगरेशन और सारी चीज़ें समझना है, राइट। तो हम सेम ऐसे ही टोपोलॉजी पर सारा कॉन्फ़िगरेशन इसी तरीके से आप अपना लैब सेटअप कर लेंगे सीपीटी के अंदर और इस पे फिर मैनेज करेंगे। तो मैं इसी का स्क्रीनशॉट लेते हुए सारी चीज़ें आगे मैनेज करता हूँ। सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट लेते हैं। ये डायग्राम है हमारे पास, इधर आप देख रहे हो, और इसकी कॉन्फ़िगरेशन यहाँ से मैनेज करना है। राउटिंग प्रोटोकॉल हम लोग पढ़ने जा रहे हैं E O S P F, right. तो ओ एस पी एफ क्या है, कोई idea? O S P F stand for, हम्म बताइए। हेलो, कोई idea?
No sir.
Okay,
Open source path first.
right, source path first नहीं, shortest path फर्स्ट, बाकी सही है। तो देखो ओ एस पी एफ क्या है, आ, देखते हैं। सबसे पहला पॉइंट हमारा ओ एस पी एफ को लेकर आता है कि व्हाट इज ओ एस पी एफ या ओ एस पी एफ क्या है। तो मुझे दूसरा पेन लेना पड़ेगा, इस पेन से समझ में नहीं आएगा अच्छे से। चल रहा है ये पेन? ये तो चलता ही नहीं पेन, एक पेन का मेरे इंक खत्म हो गया है, तो मुझे इसको दोबारा से लॉन्च कराना पड़ेगा।
ये स्क्रीन विजिबल है जिधर मैं टाइप कर रहा हूँ, ये लिख रहा हूँ।
हो रहा है सर।
तो OSPF stand for होता है open shortest path first, open shortest path first, ये इसका फुल फॉर्म होता है। स्क्रीनशॉट ले लेना, मैं बिल्कुल क्लीन लिखूंगा यहाँ पे क्या क्या है कैसे है, तो हेल्प करेगा, या वीडियो से आप फोटेज ले सकते हो तो कोई दिक्कत नहीं। Open shortest path first, and ये जो है ना ओपन स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है, it is an open source protocol, open source protocol और प्रोटोटाइप। तो ओपन सोर्स होने से बेनिफिट क्या मिलता है हमें? Any one sorry any device can use this protocol, right. कोई भी डिवाइस पे आप इसको क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो। थर्ड पॉइंट, एडमिन मीन्स यहाँ पे आप मैं लिख दूं means Cisco and other devices support this protocol, right. तो ये सिस्को अदर डिवाइसेस के लिए भी काम करता है। And it work with link state algorithm, it is a link state routing protocol. एक डिस्टेंस वेक्टर आपने पढ़ा था, इधर क्या है लिंक स्टेट राउटिंग प्रोटोकॉल, ये लिंक के स्टेट पर प्रायोरिटी कॉन्फ़िगर करता है और बेस्ट पाथ मैट्रिक डिजाइन करता है। तो लिंक स्टेट राउटिंग प्रोटोकॉल इसको आप बोल सकते हो, राइट। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे ऐड कर सकते हैं कि work with are used autonomous system number, है ना। ये क्या यूज करता है, AS number और autonomous system number which is an identity number for your router और फॉर योर नेटवर्क, राइट। तो जैसे मान लिया कि हमने यहाँ पे चार राउटर पांच राउटर ले रखा है, तो हर राउटर का होगा एक स्टेट सॉरी एक स्पेसिफिक ऑटोनोमस सिस्टम नंबर होगा। इसका मान लिया मैंने थर्टी इस्तेमाल किया, तो अगर एक ही इंटरनल एरिया में मतलब एक ही नेटवर्क रिप्रेजेंट करना है तो आपको सभी का ऑटोनोमस सिस्टम नंबर क्या करना पड़ेगा, सेम देना पड़ेगा, जैसा कि ई आई जी आर पी में हमने इसको बता रखा है। समझ में आया? तो इसका और सभी का ऑटोनोमस सिस्टम नंबर क्या होगा, थर्टी होगा, तभी ये सब एक नेटवर्क में आपस में कम्युनिकेट कर पाएंगे। क्लियर है what is autonomous system number? तो ये हो गया। एंड प्रोटोकॉल नंबर ये 89 पर वर्क करता है, प्रोटोकॉल वैल्यू या प्रोटोकॉल नंबर जो इसका होता है। आरआईपी का कितना था?
520 किसका था?
Five hundred twenty R I P.
Okay, तो प्रोटोकॉल नंबर 89 पे ये वर्क करता है। और ई आई जी आर पी का कितना था? 88 किसका पड़ा था? भूल जाते हैं कोई। एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्टेंस, एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्टेंस इसका कितना होता है? 120, राइट? नहीं, 110 होता है।
वन ट्वेंटी शरीफ का होता है ना?
चलो कुछ भी मतलब थोड़ा सा जब पहले पता रहता है ना ये पढ़ना है तो थोड़ा सा उसके बारे में सर्च वर्च करके बैठा करें, थोड़ा सा अच्छा लगता है। Autonomous sorry administrative distance value गलत सही जो भी सर्च करके बैठो है ना क्लास से पहले, बाद में मत गलत सही गलत सर्च कर लेना, नहीं तो मतलब ऐसे ही रह जाए।
ओके।
तो एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्टेंस हमारा 110 है, यहाँ पे 89 प्रोटोकॉल है। ऑटोनोमस सिस्टम नंबर सेम इस्तेमाल होता है सारे राउटर पर अगर एक नेटवर्क हमें रिप्रेजेंट करना है तो। And OSPF use multicast address, ये क्या होता है? एक मल्टीकास्ट एड्रेस इस्तेमाल करता है। और जो हमारा मल्टीकास्ट एड्रेस है वो 224.0.0.5 है। कितना होता है? 224.005 फॉर नॉर्मल कम्युनिकेशन। ओके, ये किसके लिए होता है? नॉर्मल अपडेट वगैरह के लिए ये सारी चीजें होती हैं, फॉर नॉर्मल अपडेट। ई आई जी आर पी का कितना था? 224009 किसी चीज का पढ़ा था आप लोगों ने? नहीं? हेलो,
Yes sir.
224006,
नहीं सिक्स पढ़ा था सर।
6 पढ़ा था? 9 पढ़ा था। थोड़ा सा रिपीट भी करते रहे प्रैक्टिस। 224006 ये हमारे अपडेट को रिप्रेजेंट करता है रिलेटेड डीआर। ओके, तो डेजिग्नेटेड राउटर या बीडीआर बैकअप डेजिग्नेटेड राउटर के अपडेट के लिए ये वर्क करता है। So update at this particular address uh, used for specific update related designated router and backup designated router. अब ये दोनों है क्या, आगे आपको मिलेगा। सो डीआर एंड बीडीआर के अपडेट से रिलेटेड मैसेज को या अपडेट को मैनेज करने के लिए 224006 इस्तेमाल होता है एंड 224005 जो हमारा है ये नॉर्मल अपडेट के लिए मैनेज करता है।
ओएसपीएफ दो वर्जन में यहाँ पे डिफाइन होता है और इसका एक रिक्वेस्ट फॉर कमिट भी हुआ था, है ना, मीन्स रिक्वेस्ट फॉर चेंज कुछ हुआ था और ये आईपी वर्जन फोर को लेकर हुआ था। तो ओएसपीएफ आपके अगर वर्जन में देखा जाए ओएसपीएफ वर्जन टू और आईपीवी फोर के भी यहाँ पर वर्क करता है। और इसमें जो चेंजेस के बारे में अगर आपको पढ़ना है तो आरएफसी का 2328 अपडेट देखेंगे आपको विकीपीडिया पे मिल जाएगा, इसकी जरूरत नहीं है, but you can search. Hello timer की अगर हम लोग बात करें तो OSPF work with 10 second hello timer, ये 10 सेकेंड पर वर्क करता है। और इसका जो डेड इंटरवल टाइमर होता है ये मैक्सिमम 40 सेकेंड के टाइमर पर वर्क करता है। तो 10 सेकेंड एंड 40 सेकेंड का टाइमर होता है। अब देखो यहाँ पे ये जो टाइमर इस्तेमाल होता है ना 10 सेकेंड, ये फॉर पीरियोडिक अपडेट टाइमर दिया हुआ है, right. This is for periodic update timer कि अगर मान लिया एक राउटर के पास कोई अपडेट है, कोई भी मैसेज है, तो अगले 10 सेकंड में इसको जाना ही जाना है, राइट। ये अपडेट देगा ही देगा एक दूसरे को। 10 सेकंड का हेलो मैसेज टाइमर होता है। लेकिन मान लिया कि अभी 10 सेकंड हुआ, इसने मैसेज इसको सेंड कर दिया, राउटर या ब्रांच वन से इस राउटर ने आर वन ने are to को अपडेट सेंड कर दिया, अभी दो सेकेंड पहले हेलो मैसेज का अपडेट सेंड कर दिया। नेक्स्ट अपडेट कितनी देर बाद जाएगा? टेन सेकेंड बाद जाएगा। बट अगले दो सेकेंड मतलब अपडेट भेजते ही जैसे ही दो सेकंड में इसने अपडेट किया, अगर मान लिया फॉर एग्जांपल मेरा क्वेश्चन है कि अगर इधर हमारा राउटर का लिंक डाउन हो जाता है, then what will happen? Periodic update जो यहाँ पे टाइमर है वो अगले कितने सेकंड में सेंड करेगा? टेन सेकेंड। लेकिन यहाँ पे ये इसके साथ एक और अपडेट भेज सकता है, ट्रिगर अपडेट, है ना। तो trigger update with in second इसने अपडेट को फिर इसको बता देना है, है ना। इस राउटर को अपडेट मिल जाएगा कि ये लिंक डाउन हो चुका है, अगले दस सेकंड तक वेट करने की जरूरत नहीं है। तो फास्टर कन्वर्जेंस यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। समझ में आया? फास्टर कन्वर्जेंस हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। थोड़ा सा और साफ इसको लिख दें।
Trigger updates, okay, with periodic update. ये 40 सेकेंड का होल्ड डाउन टाइमर है, ये भी ध्यान देंगे। 10 सेकेंड का हेलो मैसेज टाइमर है। एंड सबसे बढ़िया इसमें ये है कि you can use unlimited number of routers, unlimited router आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हो। क्लियर है? ओ, इतना स्क्रीनशॉट किसी को लेना है तो ये ले लो, क्योंकि
Yes sir.
पॉइंट पॉइंट में ही रहेगा। ओके, ये तो रहा हमारे आर ओ एस पी एफ के बारे में basic information. But in advance, uh, while working with link state routing protocol, as a link state routing protocol, while working as a link state routing protocol, the feature for OSPF routing protocol is it is a dynamic routing algorithm. It is a dynamic routing process. यहाँ पे मैनुअली आपको किसी भी राउटर पे किसी रूट को बताने की जरूरत नहीं है, हर राउटर एक दूसरे से डायनेमिक प्रोसेस में कनेक्ट होगा, right. R one, R two, R three, R four, R five. अभी के लिए जस्ट मैंने नॉमिनेट किया है इसको। और router sends its information about neighbour, okay, about its neighbour means अपनी इंफॉर्मेशन अपने नेबर के साथ ये क्या करता है, सेंड करता है, Just because of hello message and CDP protocol, right.
Share करता हूँ।
And it work with Dijkstra algorithm. एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने इस मॉडल को बनाया, इसके बारे में बताया। सो दिस्कास्त्रा ऐसे बोला जाता है, K A S T R A algorithm. And ये बोल सकते हो कि बेस्ट रूट सेलेक्ट करता है with the help of least cost. Cost value के बिहाफ पर ये क्या करता है, हायर बैंडविड्थ जिधर होगा उधर ये लोअर कॉस्ट डिस्प्ले करेगा और उसको as a best route decide कर लेगा। समझ में आया? तो इधर हो जाता है। सो, यहाँ पे ये सारे प्रोसेस में हाई सीपीयू यूटिलाइजेशन पे काम करता है, हाई सीपीयू यूटिलाइजेशन।
है ना। हैवी सीपीयू यूटिलाइजेशन इधर आपको देखने को मिल जाता है और ये हाई सीपीयू यूटिलाइजेशन पे काम करता है। एंड मल्टीकास्ट एड्रेस वर्क करता है and support classless routing, it support classless routing R addresses. ये क्या करता है, क्लासलेस एड्रेसेस के साथ वर्क करता है। समझ में आया? एंड एडिशनल अगर कुछ इसके फीचर की हम लोग बात करें तो जितने भी इसके नंबर ऑफ राउटर्स हैं ना, like number of router for internal communication, okay, are internal network routers should be same area, in same area. तो जो भी इंटरनल नेटवर्क के राउटर हैं, मान लिया कि हमें ये जो राउटर है, ये जो थ्री राउटर्स हैं फॉर एग्जांपल के लिए, ये थ्री राउटर्स आप इधर देख सकते हो, ये ये एज अ एक ब्रांच के लिए हैं। मान लिया फॉर एग्जांपल के लिए, अभी डायग्राम से नहीं, या इधर एक डायग्राम बना दें कि हमारे पास कुछ नंबर ऑफ राउटर हैं इधर और ये सब एक दूसरे से कनेक्टेड हैं और ये हमारा ब्रांच वन है, राइट। ये हमारा हेड ऑफिस है एच ओ, जहाँ पे तीन राउटर हैं, R one, R two, R three. तो ये इंटरनल नेटवर्किंग है या इंटरनल राउटर्स हैं। अगर हमारे पास एक और ब्रांच है जो कि ब्रांच टू है या ब्रांच ऑफिस है, B O one, branch office one, और यहाँ पे दो राउटर्स लगे हुए हैं आपस में और ये आपस में कनेक्टेड हैं एक दूसरे से। तो अब यहाँ पे हमारा बी वन जो है ना, ये इंटरनली क्या होना चाहिए, अलग अलग मतलब कि एरिया में हो सकता है, या शुड बी सेम एरिया किसके लिए है हमारा, इंटरनल के लिए, कि यहाँ पे अगर हमारा एरिया जीरो है तो ये हमारा एरिया जीरो हो सकता है या एरिया वन भी हो सकता है। अगर एरिया वन है तो एरिया जीरो के साथ ये कम्युनिकेट नहीं करेगा जब तक कि इसमें से एक राउटर को एरिया जीरो में ना रखा जाए। क्यों? क्योंकि अगर हम लोग एरिया जीरो की बात करें तो एरिया जीरो जो है ये एक बैकबोन एरिया है। जो भी number of routers within organisation है विद डिफरेंट डिफरेंट नेटवर्क या एरिया के साथ, उन सभी राउटर्स को एरिया जीरो के साथ कम्युनिकेट करना पड़ेगा, तभी एरिया वन का कम्युनिकेशन किसी अनदर ब्रांच के एरिया टू के राउटर के साथ हो सकता है, राइट। ये ऐसे करना चाहें तो ये पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे एरिया जीरो का होना जरूरी है। Without area zero it is not possible to connect dual in dual area with each other, right. So area zero is a backbone area, बाकी जो भी हमारे एरियाज हैं वो बैकअप एरिया हैं, ऐसे बोल सकते हो। समझ में आया?
तो ये है। तो यहाँ पे आ, अगर हम लोग बात करें router supports router use router ID, मुझे यहाँ पे router used router ID, so router ID जो है ना वो बोल सकते हो कि highest IP for any router is known as router ID, highest IP for any router. अब मान लिया कि इस राउटर की अगर हम लोग बात करें आर वन, तो यहाँ पे हमारे पास दो आईपी है, एक है 200.150.100.1 और एक हमारे पास है 11.150.51। तो इसमें से हाईएस्ट आईपी कौन है?
Two hundred dot one fifty eight dot hundred
मान लिया कि यही है, तो ये हमारा as a router ID work करेगा, राइट। और जो लोअर आईडी होगा वो हमारा एज अ बैकअप के लिए काम करेगा। बट अगर कहीं पर भी लूप एड्रेस कॉन्फ़िगर किया गया है या किसी भी लूप बैक इंटरफेस को इनेबल करके यहाँ पे एक टेम्परेरली कोई लूप बैक आईपी दे दी गई है, तो इसकी प्रायोरिटी हाई हो जाता है in compare of these IPs, right. तो ये as a router ID consider करता है router in case of loop back configuration. Loop back configuration always on higher priority. समझ में आया? लूप बैक के जो भी एड्रेसेस होते हैं वो हायर प्रायोरिटी पे होते हैं। एंड फास्टर कन्वर्जेंस मिलता है और इसका जो metric least cost value calculate करता है, कॉस्ट वैल्यू ये ten to power eight divided by bandwidth, जो भी बैंडविड्थ है इस पर ये लीस्ट कॉस्ट को कैलकुलेट करता है, मैट्रिक को कैलकुलेट करता है। टेन टू पावर एट करो और उसके बाद बैंडविड्थ से डिवाइड करो, जो भी वैल्यू आएगी और उन सभी वैल्यूज को हर पोर्ट के लिए आप फाइंड आउट करो और उसके बाद बेस्ट पाथ लिस्ट कॉस्ट करके ये इसी तरीके से फाइंड करता है। तो हायर बैंडविड्थ जो होगी उसका लिस्ट या उसका जो कॉस्ट है वो आप लोगों को पता ही है, लोअर आता है, ऑलरेडी मैंने बता रखा है। फास्ट इथरनेट का कॉस्ट वैल्यू कितना है? ऐसे वीलैन के समय स्पैनिंग ट्री प्रोटोकॉल में फास्ट इथरनेट के थ्रू कॉस्ट वैल्यू कितनी मिलती है?
हंड्रेड।
हंड्रेड मिलता है, नाइनटीन मिलता है, है ना?
तो आप लोग रिपीट नहीं, मतलब देखो दो चीजें हो सकती हैं, आप लोग रिकॉल नहीं कर रहे हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट, अभी ताज़ा ताज़ा सब कुछ है, जितनी बार भी उसको रिकॉल प्रैक्टिस करना है कर ला, कर डालो आप लोग। ओके, तो इक्वल पाथ लोड बैलेंसिंग पर ये वर्क करता है एंड ऑथेंटिकेशन बेस्ड कम्युनिकेशन ये प्रोवाइड करता है। It authentication, provide authentication. Okay, means यहाँ पे जो भी कम्युनिकेशन हम लोग करेंगे वो क्या होगा, सिक्योर होगा। तो ये तो रहा ओएसपीएफ फीचर को लेकर, ओएसपीएफ के बारे में और ओएसपीएफ के कुछ डिटेल्स को लेकर। अगर हम लोग यहाँ पे एक प्रॉपर्टी फाइंड करते हैं, let me show like OSPF के टर्मिनोलॉजी को, terminology for OSPF is, और terminologies for OSPF are router ID. इसमें क्या होता है, राउटर आईडी होता है एंड राउटर प्रायोरिटी होता है, router priority and designated router होता है, sorry D E S I G N A T E D, designated router. ये तीन टर्मिनोलॉजी यहाँ पे पहले समझे, point one, point two and point three. Router ID means the highest IP address of any router or loopback IP will become router ID always, right? तो ये हमारा राउटर आईडी का टर्म होता है जो कि अभी हम लोगों ने देखा, ये टर्म्स के अंदर रखेंगे। And router our OSPF routing protocol has specific priority value जिसका डीआर और बीडीआर में इलेक्शन होता है and it is 8 bit value. ये कितने बिट का होता है, 8 बिट न्यूमेरिकल वैल्यू जो कि इसकी प्रायोरिटी को डिफाइन करता है, which start from 1 to 255, right. ये हमारा प्रायोरिटी होता है। तो अगर मैनुअली इसकी प्रायोरिटी को सेट करना है तो ये वैल्यू है जिनको आप यूज कर सकते हो और सेट कर सकते हो, डीआर और बीडीआर को यहाँ पे बना सकते हो। तो यहाँ पे जो डेजिग्नेटेड राउटर होता है, डेजिग्नेटेड राउटर मीन्स डीआर, और जो बैकअप डेजिग्नेटेड राउटर होता है वो बीडीआर होता है। मीन्स जो डीआर राउटर्स होते हैं ना, ये सारा कुछ का जिम्मा यही संभालते हैं। समझ लो कि अभी के लिए ये रूट है, है ना, सारे मैसेजेस को अपडेट करना, टेबल्स को एंड एवरीथिंग को ये काम करता है। तो it is elected.
To minimize the number of adjacencies formed, right. जो भी हमारे नंबर ऑफ एडजेंसीज फॉर्म है उसको इलेक्ट, मतलब ये इलेक्ट होता है उसको मैनेज करने के लिए। DR distribute link state advertisement with another router. तो डीआर के पास जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना, मींस डीआर राउटर, ये क्या होगा, ये एज अ, अ, मतलब कि सारी चीजों को मैनेज करने से रिलेटेड काम करेगा और लिंक स्टेट एडवर्टीजमेंट सभी राउटर्स के साथ मिलकर मैनेज कर रहा होगा। ये लिंक स्टेट एडवर्टीजमेंट क्या है, इसके अंदर राउटर अपनी इंफॉर्मेशन को एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। ओके, एलएसए बहुत सारे टाइप्स के होते हैं, सीसीआईई वगैरह पढ़ेंगे तो पता चलेगा, या सीसीएनपी के एडवांस कॉन्सेप्ट विथ सीसीआईई के कोर वर्जन के साथ, राइट। तो ये, तो अगर हम लोग यहाँ पे, अ, डीआर और बीडीआर की बात करें तो इसका इलेक्शन कैसे पता चलेगा कि इलेक्ट कैसे होता है। अभी आप स्क्रीन क्लियर कर दें, स्क्रीनशॉट वीडियो से ले लेना। अब यहाँ पे मान लिया कि हमारे पास, अ, ये राउटर वन है, ध्यान देना, this is router one, router two, router three, router four, router five. या सिंपल इधर के डायग्राम में अभी हम इंटर करते हैं, मैं एक ऐसे ही सिंपल डायग्राम डिजाइन करता हूँ। ये जो हमारे पास राउटर है, इस ये सी राउटर है, और ये हमारे पास एक राउटर है ए राउटर, और ये हमारे पास एक राउटर है बी राउटर। ए राउटर का जो प्रायोरिटी है, प्रायोरिटी वैल्यू वो टेन है, और बी राउटर का जो प्रायोरिटी है वो है ट्वेंटी, और इसका जो प्रायोरिटी है वो कितना है, मान लिया फाइव। तो इसमें से डीआर कौन बनेगा और बीडीआर कौन बनेगा, बाकी अदर डीआर बीडीआर में आ जाएंगे। तो डीआर कौन बनेगा यहाँ पे, हाईएस्ट प्रायोरिटी आएगी, किसकी है, बी, इसका है ना।
बी।
सो ये हमारा है जो डीआर राउटर बनेगा, और बीडीआर कौन बनेगा, lower priority from higher priority. जो भी हमारा लोअर प्रायोरिटी होगा हायर प्रायोरिटी से वही बनेगा, बाकी हमारे अदर में आ जाएंगे। तो ये कॉन्सेप्ट हमारा टर्मिनोलॉजी में आएगा। तो यहाँ पे मैंने इसलिए नहीं बताया क्योंकि यहाँ पे प्रायोरिटी अगर सेट भी करते या राउटर आईडी के भी यहाँ पर सिलेक्शन लेते तो कॉम्प्लिकेशन था, क्योंकि इसके, अ, रूट को ढूंढना और इसके बिट को ढूंढना थोड़ा सा दिक्कत है ना। तो हम लोग आईपी देने के बाद भी इसको ढूंढ सकते हैं या सबनेटिंग टेबल के थ्रू ढूंढ सकते हैं ये।
तो सिंपल ये तरीका होता है प्रायोरिटी आईडी और सारी चीजों को सेट करने का। ओके, अब मान लिया कि अगर प्रायोरिटी आपको सेट करना है तो किसी भी राउटर की प्रायोरिटी को मैनुअली चेंज कर सकते हो और उसको बैलेंस कर सकते हो कि कौन से राउटर को डीआर बनाना है और कौन से राउटर को बीडीआर बनाना है। क्लियर है? BDR router will work as a DR router when DR router goes down. जब भी हमारा डीआर राउटर डाउन हो जाता है तो उसकी जगह पे BDR router as a election और एलएसए मैसेज को मैनेज करने का काम करता है। समझ में आया? तो ये पूरा का पूरा हमारा DR and BDR based information होती है। अब यहाँ पे हम लोग कुछ ओएसपीएफ पैकेट्स को देखते हैं जो कि इम्पोर्टेंट है, लाइक ओएसपीएफ पैकेट्स। तो यहाँ पे हम लोग काउंट करते हैं ओएसपीएफ पैकेट्स। अब देखो पैकेट्स, इसमें हेलो मैसेज का पैकेट होता है, हर एक राउटिंग प्रोटोकॉल में होता है, राइट? हेलो मैसेज और डीबीडी होता है, एलएसआर होता है, एलएसयू होता है, एलएसएक होता है, राइट? तो ये टोटल हमारे कुछ मैसेजेस यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। हेलो मैसेज में यहाँ पे क्या होता है कि जैसे राउटर्स जो आपस में हेलो मैसेज सेंड करते हैं और अपने नेबर के साथ एडजेंसीज शेयर करते हैं, एडजेंसीज को अपडेट करते हैं या नेबर डिस्कवरी में हेल्प करता है। तो यहाँ पे बोल सकते हो कि नेबर डिस्कवरी में ये काम करता है। जैसे राउटर वन जो है ये अनदर राउटर को एज अ डिस्कवर करने या अपने नेबर के साथ जो भी एडजेंसीज अपडेट वगैरह उसको मेंटेन करने में हेलो मैसेज का इस्तेमाल करता है, right? So hello message is used to manage neighbor discovery and build neighbor adjacencies and maintain that communication, right? तो उसको मैनेज करने के लिए यूज किया जाता है। जैसे यहाँ पे इतने लोग हैं तो इतने लोग में से जब भी किसी को कुछ अपडेट देना है या मुझे कुछ बोलना है तो क्या करोगे? हेलो बोलोगे, हेलो मुझे ये चीज़ पूछना था या ऐसा कुछ है। तो हेलो मीन्स क्या होता है कि वो एक मैसेज है जिसमें कुछ अपडेट आपने दिया, सिंपल। क्लियर हुआ hello message? And DBD, DBD का फुल फॉर्म होता है डेटाबेस डिस्क्रिप्शन।
Yes sir.
अब डेटाबेस का मतलब आप लोगों को पता ही है क्या होता है, डेटाबेस डिस्क्रिप्शन।
right. So database description क्या है कि it is the OSPF roots of the router. जो डेटाबेस हमारे राउटर्स के रूट का है वो पूरा डीवीडी के अंदर होता है। क्लियर हुआ? So in this packet OSPF used to check of the LSDB between the two router, है ना। मीन्स कहने का कि जो हमारा, अ, रूट है ना, वो दो राउटर के बीच में या डेटाबेस डिस्क्रिप्शन की समरी को मेंटेन करने में दो राउटर के बीच में हमारा डीबीडी मैसेज काम करता है। ओके, तो बोल सकते हो कि जो भी टोपोलॉजी की डिटेल है, एएस नंबर की डिटेल है, एरिया की डिटेल है, वो सब किसके अंदर होता है? हमारे डेटाबेस में। यही तो होगा। डेटाबेस में क्या होगा? हेलो मैसेज हमारा किस चीज को लेकर जाएगा? डेटाबेस की इंफॉर्मेशन। डेटाबेस में क्या होगा? हेलो मैसेज मीन्स हमारे नेबर डिस्कवरी एजेंसीज को मेंटेन करेगा। और डेटाबेस अगर हमारे राउटर पर कुछ बनता है तो डेटाबेस किस चीज का बनेगा? किसी इंफॉर्मेशन का बनेगा। और वो इंफॉर्मेशन क्या हो सकती है डेटाबेस के अंदर? लाइक जो भी राउटिंग टोपोलॉजी है, अगर इस राउटर के पास कोई डेटाबेस होगा तो किससे रिलेटेड होगा? इसकी टोपोलॉजी से रिलेटेड कि कौन कौन से इसमें टोपोलॉजी अपडेट है, लाइक ये अपडेट है, इधर भी अवेलेबल डेटा है, पोर्ट है, इंटरफेसेस है, इधर भी है, इनका एरिया होगा, इनका एएस नंबर होगा, यही सब तो होगा डेटाबेस में, क्यों, है ना?
Yes sir. हाँ सर।
ओके, तो LSR link state request, link state request. अब डेटाबेस की इंफॉर्मेशन मान लिया कि राउटर्स के पास अवेलेबल है। लिंक स्टेट रिक्वेस्ट में क्या होगा कि once link state request available for any router, then router receive DBD. Okay, router क्या करता है? रिसीव करता है DBD and compare its own DBD. Router मान लिया कि इसने अपने डीवीडी का, ये डीवीडी मीन्स डेटाबेस डिस्क्रिप्शन इस राउटर के पास एलएसआर लिंक स्टेट रिक्वेस्ट में अपडेट आया, तो ये चेक करेगा कि इसकी जो टेबल डिटेल है हमारी टेबल डिटेल से क्या है, मैच करेगा, राइट। तो इसमें क्या होगा कि रिसीव करता है ये डीबीडी को एंड कंपेयर करता है अपने डेटाबेस डिस्क्रिप्शन से, और अगर डीबीडी के अंदर किसी भी तरीके का अपडेट रहता है तो वो क्या करता है, उस अपडेट को सेंड कर देता है। समझ में आया?
हाँ सर।
ओके, तो एक मिनट, मैंने इसको भी डिलीट कर दिया। यस, ये यस, तो ये क्या कह रहा है एलएसआर कि इसने मान लिया कि अपने नेबर राउटर से रिसीव किया अपडेट और अपडेट से अपने राउटर से मैच किया। अब मान लिया कि कुछ अपडेट इसको मिला तो उसने उसको सेंड करा लिया, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद हमारा एल एस यू आ जाएगा। एल एस यू मीन्स होता है लिंक स्टेट अपडेट। तो जो अपडेट उसको मिला वो क्या आ जाएगा, लिंक स्टेट अपडेट में मैनेज हो जाएगा। Link state update, link, link state update means when a router receive LSR, जब राउटर एलएसआर को रिसीव किया और उसको लगा कि एलएसयू मैसेज उसके अंदर कुछ है और उसकी कोई डिटेल्स है, तो उसको वो क्या कर देगा, अपडेट मैसेज में काउंट कर देगा, राइट। एंड एक्नॉलेजमेंट मीन्स कि अगर इधर कोई अपडेट आया और उसने अपडेट कर लिया तो फाइनल क्या हो जाएगा, link state acknowledge means message done या प्रोसेस एक्सचेंज्ड। क्लियर है? एक्नॉलेजमेंट क्या होता है किसी भी कम्युनिकेशन सिस्टम का, मीन्स कि एक कंफर्मेशन मैसेज, राइट। तो इनके बीच में ये पूरा हेलो मैसेज और इनके पैकेट्स के अंदर ये इंफॉर्मेशन होती है जिससे हमारे OSPF routing protocols के बिहाफ पर जो राउटर्स हैं अपनी टेबल, अपने लिंक स्टेट एडवर्टीजमेंट को मैनेज करते हैं। ये कुछ लिंक स्टेट बेस के ही मैसेजेस आप बोल सकते हो, राइट, ये इंफॉर्मेशन होती है। और अब हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं राउटर के इम्पोर्टेंट फैक्टर जो कि इंटरव्यू वगैरह में काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। What is backbone router, मैंने बीच में बताया भी है बट थोड़ा सा उस पर फोकस करते हैं। बैकबोन राउटर्स क्या होते हैं, इसमें से बैकबोन राउटर कौन सा है आप लोग बताओ। मैं यहाँ पे नेम दे देता हूँ इनका, जैसे मैंने इधर दे दिया आर वन, इसको दे दिया are to, इसको दे दिया आर थ्री, इसको दे दिया आर फोर, इसको दे दिया आर फाइव। बैकबोन राउटर्स बताइए।
R three.
Area area zero router, R two R four,
R two,
R one.
R R three R four,
R one, R one नहीं होगा,
R three and R four.
R two, area zero के जितने भी राउटर होंगे, है ना, एरिया जीरो के जो भी राउटर्स होंगे वो हमारे किसमें होंगे, बैकबोन राउटर होंगे, मेन राउटर्स होंगे, जिनके बिहाफ से ही अनदर एरिया के राउटर्स आपस में डेटाबेस शेयर कर सकते हैं। तो are to, are three और है R four, right. Okay, internal router क्या होते हैं ये भी बताया, R one, R five,
R one.
तो ये भी इंटरनल हुआ।
यस, तो ये जो है ये अपना एक इंटरनल नेटवर्क है, इधर भी हो सकता अपना खुद का और इधर भी हो सकता अपना। तो सेम एरिया के जितने भी हैं, है ना, internal router is a router which have all of interfaces in a single area. तो जिसके सारे इंटरफेसेस सिंगल एरिया में है, तो ये जो राउटर है इसको तो हम आ, नहीं रख सकते, इसको भी हम नहीं रख सकते। तो ये सिंगल एरिया में है तो ये हमारा क्या हो जाएगा, इंटरनली ये है, है कि नहीं? और ये भी हमारा Internal है और ये भी तो हमारा इंटरनल ही हुआ, क्यों?
And R five.
इसके दोनों इंटरफेस देखो एरिया जीरो में है, इधर एरिया जीरो ले लो और इधर भी एरिया जीरो, राइट। तो ये भी हमारा एक इंटरनल एरिया, इंटरनल एरिया में सारे इंटरफेसेस जो हैं, एक जितने भी राउटर्स हैं वो एक एरिया में है। एंड उसके बाद हमारे पास आ जाता है area boundary router, ABR. ABR router वो राउटर्स होते हैं जो कनेक्ट होते हैं एक एरिया से दूसरे एरिया में, राइट। जैसे यहाँ पे आप लोग बताओ कि
are to है और आर थ्री है सर।
Are to है और आर थ्री, are to कौन है? R two, R one, R two, R three, R four, R five. तो दो, ये जो राउटर हमारा है ये क्या हो जाएगा?
Boundary.
Area boundary router, क्योंकि ये हमारा एरिया जीरो से कनेक्टेड है, इधर भी एरिया जीरो, एरिया जीरो से कनेक्टेड है, एरिया जीरो से है और एरिया वन से भी है, तो ये हमारा क्या होगा?
Boundary router.
Area boundary router. एक और हमारे पास आ जाता है A S B R, area summary border router. Area summary border router. Area summary border router means OSPF router connect, OSPF router connect with any other routing protocol, like OSPF का EIGRP या अनदर कोई routing protocol के साथ कम्युनिकेशन हुआ है, तो वो क्या यहाँ पे ASBR router कोई है? नहीं है ना? हेलो,
हाँ नहीं है सर, नहीं है।
नहीं है। तो अगर मान लिया नहीं है तो हम यहाँ पे इस वाले राउटर को कनेक्ट कर देते हैं एक और राउटर से, और यहाँ पे इन दोनों के बीच में कॉन्फ़िगर कर देते हैं EIGRP, या इस राउटर पे हमारा EIGRP भी है। अब बताइए ASBR router ये होगा?
है ना। तो सिंपल एक राउटर पे जब ओएसपीएफ के साथ अनदर राउटिंग प्रोटोकॉल का भी इंटीग्रेशन मिल जाता है तो area summary bond area summary border router हो जाता है। टाइमर्स के बारे में मैंने बता दिया, टाइमर्स इनका टेन सेकेंड है और फोर्टी सेकेंड है, राइट। और अब इनकी configuration हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो सेम डायग्राम में पहले branch one, branch two, branch three and branch four and branch five, ये सारी ब्रांच हैं जिनको हमें क्या करना है, कॉन्फ़िगर करना है। तो सबसे पहले हम लोग ब्रांच वन की configuration पे आ जाते हैं। सो ब्रांच वन की configuration के लिए हमें तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे ब्रांच वन ओपन कर लेते हैं। ये हमारा ब्रांच वन हो गया और उसके बाद हमारा ब्रांच थ्री है और उसके बाद हमारे पास है ब्रांच थ्री, उसके बाद ब्रांच फोर है, उसके बाद ब्रांच टू है, उसके बाद ब्रांच फाइव है। और हमें फाइनली मैसेज किससे करना है, इस यूजर सिक्स से। तो यूजर सिक्स को भी मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ, इस पीसी को, और ये यूजर इलेवन को पैकेट भेजेगा इधर, ठीक है। मतलब कि इसको इधर से ऐसे, इसके पास इधर भी पाथ हो सकता है, इधर भी हो सकता है, और ये इधर तक कम्युनिकेट कर लेगा। तो मतलब बहुत आसान है इसकी configuration, बहुत ईजी है, राइट। तो हम लोग यहाँ पे ओएसपीएफ का आप लोग कोई भी डायग्राम बना लेना, तीन लाइन की बस कमांड याद रखना है। मेरा configuration लंबा इसलिए हो जाता है क्योंकि मैं बड़े बड़े नेटवर्क में समझाता हूँ इन सारी चीज़ों को, तो इससे थोड़ा सा configuration हमारी लेंदी हो जाती है। आप लोग दो राउटर तीन राउटर के बीच में भी ये से प्रैक्टिस कर सकते हो। अभी मैं कमांड शेयर कर दूंगा, ये रट जाएगा आपको। राउटर वन पे हमें चेक करना है कि हमारा show space IP space interface space brief enter. तो I think यहाँ पे हमारा जो configuration है टू हंड्रेड डॉट, बताइए सही है, टू हंड्रेड राउटर वन पे two hundred one ethernet zero पर ओके है, यानी कि ये वाला कॉन्फ़िगरेशन हमारा डन।
hundred dot fifty
हम लोग यहाँ पे मार्क भी करते जाएंगे, ये कॉन्फ़िगरेशन डन हो गया। उसके बाद हमारे पास है eleven one fifty one fifty one, eleven one fifty one fifty, ये भी हमारा पोर्ट डन।
डन।
तो ये दो इंटरफेसेस की आईपी मैंने दे रखा है, बस कंप्लीट। उसके बाद मुझे दूसरे वाले राउटर पे, यानी कि उसके नीचे वाले राउटर पे show space IP space interface space brief enter. तो यहाँ पे मुझे चेक करना है one seventy two one sixty eight zero dot one ethernet zero slash zero पे, यानी कि ये जो कॉन्फ़िगरेशन है हो गया। उसके बाद हमारे पास वन वन डॉट वन फिफ्टी ये कहाँ पे है,
ये ऊपर है सर।
तो सीरियल वन स्लैश जीरो ये भी हमारा कंप्लीट है, पोर्ट अप भी है। और उसके बाद वन नाइन्टी टू यानी कि ये भी हमारा कंप्लीट है। और एरिया इसके लिए कोई आईपी नहीं है, तो इसके लिए हम आईपी one dot one dot one कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ के लिए एक आईपी ध्यान रखें, अभी के लिए मैं लिख देता हूँ one dot one dot one dot one और इधर one dot one dot
Dot one dot one two.
one dot two, ठीक है, ये डन। तो इस कॉन्फ़िगरेशन के साथ हमारा वन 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 भी यहाँ पे अप्लाई है सीरियल वन स्लैश वन पे, ओके। तो हमारा राउटर टू का सारा इंटरफेस कॉन्फ़िगर है।
यस।
हाँ, आ जाते हैं राउटर फोर पर, और हमारे पास ethernet zero serial zero one slash zero one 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 two सही है, ठीक है। और उसके बाद one slash one, one slash one twenty two सही है। उसके बाद two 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 one, two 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 one, उसके बाद one ninety two, one sixty eight ये नहीं है, तो इसको देने की भी जरूरत नहीं, इसकी क्या जरूरत है, इसको हमने हटा दिया, रिजेक्ट कर दिया, अभी क्या एंट्री करना, ठीक है। इधर से हमें पैकेट यहाँ पे भेजना है ना, मतलब मैं यहाँ पे यहाँ भेजना चाहता हूँ, है ना, मतलब यूजर एट को। तो यहाँ पे यूजर इलेवन क्या कर रहा है, इसको हटाओ यूजर एट को, क्योंकि यूजर एट के पास आईपी है, यूजर एट पे आ जाते हैं। तो हमने ब्रांच फोर वाले पर सारा कॉन्फ़िगरेशन डन कर दिया। अब आ जाते हैं ब्रांच टू। ब्रांच टू पे show space IP space interface space brief, कोई आईपी है नहीं।
ये हम्म,
कॉन्फ़िगरेशन मोड पे आते हैं और इंटरफेस स्पेस बताइए क्या होगा, सीरियल वन स्लैश वन और IP address, IP address serial one slash one twenty dot zero dot zero dot one with subnet mask
ठीक, हम्म,
और एंटर नो शटडाउन, ये हो गया। ये ब्रांच टू वाले पर हमारा आईपी एड्रेस हो गया और हमारे पास एक और आईपी है इस पे जो कि है सीरियल वन स्लैश टू।
Zero one dot one.
तो एग्जिट करते हैं, serial one slash two, IP address One ninety two one sixty eight hundred dot two with subnet mask हो गया।
One ninety two one sixty eight dot hundred dot two.
और डू राइट कर देते हैं, इतना मैं सेव कर देता हूँ इस पर, ठीक है। ये तो show space IP space interface space brief enter, अभी देखिए सही है, बस दो आईपी चाहिए मुझे। मैंने यहाँ पे ये कॉन्फ़िगरेशन अभी थोड़ा सा रिजेक्ट कर दिया है, ठीक है, इसकी ज़रूरत नहीं है, बाकी आप समझ गए। अभी यहाँ पे हमारे पास इस राउटर पे ये वाला कॉन्फ़िगरेशन मीन्स राउटर फाइव का है और इस पे हम लोग चेक करते हैं show space IP space interface space brief enter. तो I think यहाँ पर भी कोई कॉन्फ़िगरेशन नहीं है, तो इसकी कॉन्फ़िगरेशन भी हम यहाँ पे करते हैं। कॉन्फ़िगरेशन मोड पे आकर इंटरफेस स्पेस सीरियल कितना है, जीरो स्लैश जीरो, तो
इसमें तो इथरनेट है sir.
One zero one.
Ethernet E zero
Ethernet zero dot one. Zero slash one.
zero.
Confuse नहीं होना है। अभी सीरियल पोर्ट है, ठीक है, ये रिजेक्ट है, ये रिजेक्ट है, ये रिजेक्ट है, बाकी ये सारा कॉन्फ़िगरेशन डन, ये भी डन, ये भी डन, ये भी डन, ये बचा हुआ है, ठीक है। तो सीरियल वन स्लैश जीरो है, क्या है सीरियल वन स्लैश जीरो, किस पे, राउटर फाइव पर। तो सीरियल वन स्लैश जीरो जिसका आईपी एड्रेस हमें क्या देना है, two dot two dot two dot two
Dot two.
With, इसको ट्वेंटी फोर बिट पे ही ले लेते हैं। अब सबनेटिंग में इतना ज़्यादा ध्यान या इतना ज़्यादा हम बिट और सारी चीज़ें नहीं देखने वाले, ठीक है। तो नो शटडाउन कर दिया और हमारा राउटर जस्ट अप्लाई हो गया, इंटरफेसेस वगैरह सारे काम कर रहे हैं। उसके बाद हमारे पास एक और इंटरफेस है, यहाँ पे जस्ट आपको एग्जिट करना है। यहाँ पे interface space E zero slash one है ना, देखिए यहाँ पे ई जीरो स्लैश वन जिसपे आईपी fifty twelve one twenty one, तो आईपी एड्रेस क्या है, fifty dot twelve dot one twenty dot one space subnet mask
Dot
No shutdown duplex full do write. और हमने इधर भी अगर डुप्लेक्स मोड दिया था, सीरियल पर आईपी दिया है और सीरियल पर, दोनों सीरियल पे ही दिया है इधर, तो डुप्लेक्स मोड देने की जरूरत नहीं है। ये हमारे पास अप्लाई हो गया, तो सारे राउटर पे ही अप्लाई हो गया। तो यूजर सिक्स पर आते हैं, सो स्पेस आईपी, इसकी आईपी अभी ब्लैंक है और हम लोग राउटर वन पे अगर या राउटर इस पर चेक कर लें, show space IP space route enter, तो कोई ओएसपीएफ अप्लाई नहीं है। हम लोग यूजर सिक्स पर आते हैं और आईपी अप्लाई करते हैं। यूजर सिक्स का देखिए आईपी क्या है, है ना,
टू हंड्रेड डॉट।
तो IP space two hundred dot one five zero one five zero dot one hundred dot one hundred space two five five two five five two five five zero two hundred dot one five zero dot one hundred dot one, right, सही है ना, ध्यान देना। और हमारे पास एक और यूज़र है, यूज़र एट, जिसका आईपी एड्रेस है fifty twelve, fifty twelve dot one two zero dot two dot two five five two five five two five five zero, fifty twelve dot one two dot one two zero dot one, यही है, एंटर। अब हम इस यूजर से पिंग करा लेते हैं। पिंग स्पेस किसको करा दें, fifty dot one two dot one two zero dot two. तो हमारा होस्ट क्या हो रहा है, अनरीचेबल आ रहा है, ठीक है। हमें रीचेबल लाना है तो हम लोग राउटर वन से रूट स्टार्ट करते हैं। अब तो कोई इंटरफेस पर कोई आईपी नहीं है, तो राउटर वन से हम लोग रूट स्टार्ट करें। तो राउटर वन पे जो ओएसपीएफ, देखो ओएसपीएफ की कॉन्फ़िगरेशन एक लाइन में आपको कर लेना है। राउटर वन के लिए हमारे पास दो नेटवर्क हैं, तो डायनेमिक राउटिंग आप लोगों को पता ही है कितना आसान है। जस्ट यहाँ पे राउटर लिखना है, ओएसपीएफ लिखना है और यहाँ पे एक प्रोसेस आईडी लिखना है। यस नंबर को ही एज अ प्रोसेस आईडी यहाँ पे काउंट होता है, ठीक है, सेम वही वैल्यू है। तो मैंने यहाँ पे दे दिया थ्री जीरो और एंटर कर दिया, बस। उसके बाद अपना नेटवर्क क्या कर देना है, नेटवर्क स्पेस two hundred dot one five zero dot one hundred dot zero और इसका वाइल्ड कार्ड मास्क यहाँ पे ऐड करना है।
zero.
वाइल्ड कार्ड मास्क मतलब होता है किसी भी आ, किसी भी सबनेट मास्क का अपोजिट वैल्यू, राइट।
Opposite.
तो मैंने यहाँ पे इसका क्या देना है, zero dot zero dot zero dot two double five, और इसको एरिया किस में रखना है, वन, एंटर हो गया पहला।
Dot zero two five five.
दूसरा नेटवर्क हमारा eleven dot one five zero dot क्या है, one five zero dot
One five zero
zero space क्या है इसका subnet mask, zero dot,
Zero.
zero.
Zero dot zero dot zero dot two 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 five five.
Dot zero dot dot five five.
इसमें two five.
Zero two.
ठीक है, एरिया वन, बस हो गया पहले राउटर का।
Zero one sir.
और कुछ तो बचा नहीं, दो ही नेटवर्क था। दूसरे वाले राउटर पे है ना आसान इसकी configuration.
Yes.
तो दूसरे राउटर पे हमें बस एक दो रूट ऐड कर लें, है ना, इधर वाले की क्या जरूरत है, अगर करना है तो कर दो, कोई दिक्कत नहीं। तो राउटर यानी कि ब्रांच थ्री वाले राउटर पे जो हमारा पाथ होगा वो होगा राउटर। आज ही हम लोगों को बीजीपी भी पढ़ना है, right, thirty sorry configuration mode पे राउटर OSPF three zero network. उसके बाद हमारा नेटवर्क क्या है बताइए, पहला eleven one five zero one five zero zero
Five zero two zero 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 two five. ये one.
area One, नहीं
Area zero.
सर ये वन ही आएंगे सर।
ये sir one one one.
वन होगा क्योंकि ये ए बी आर है, है ना,
हम्म।
सॉरी। उसके बाद हमारा नेटवर्क, दूसरा नेटवर्क क्या है,
One ninety two sixty eight dot hundred one.
One ninety two dot one sixty eight dot hundred dot
One seven. अच्छा।
Area zero.
zero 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 two five five area zero.
Area zero zero.
एक और network one dot Zero,
One dot one dot one dot one. Area zero.
यही है
Yes.
एरिया जीरो। और कुछ बचा है?
Sir one sir one ninety two में sir three time two five five two five five आएगा ना सर? वाइल्ड कार्ड में सर।
क्यों?
क्लास बी की है ना सर? सॉरी क्लास सी की है ना सर आईपी एड्रेस।
तो two five five two five five two five five होता उसकी जगह मैंने जीरो रखा है और लास्ट में टू फाइव फाइव रखा है जीरो की जगह।
तो सर एक क्लास में फिर हमें इस तरह होना चाहिए sir three times two five five.
नहीं, क्योंकि वो ऑलरेडी ट्वेंटी,
लास्ट में टू फाइव फाइव जरूरी है।
हाँ वो एक सबनेटेड कैलकुलेट हो चुका है, राइट। जैसे
अच्छा अच्छा। अच्छा समझ गया समझ गया समझ गया, देख लिया सर। सबनेट देख लिया सर।
हाँ दो सौ पचपन, दो सौ पचपन, दो सौ पचपन ब्रॉडकास्ट एड्रेस लिख दो और जो सबनेट मास्क है, ठीक है, उसको माइनस कर दो,
सबनेट वहाँ से वाला ध्यान नहीं दिया था सर।
जीरो कर दिया तो दो सौ पचपन, बाकी इधर जीरो जीरो हो जाएगा, ठीक है। जो भी सबनेट मास्क है आपका नीचे उसको ब्रॉडकास्ट आईडी से माइनस करके देखो, जो आएगा वही लिख देना है, ठीक है।
तो और कुछ इसमें बचा?
दूसरा one
हाँ, हो गया सब ना। ब्रांच थ्री पर एक तो मुझे रिजेक्ट ही करना था 172 है ना, ठीक है डन। अब हम लोग इनेबल करते हैं, कॉन्फ़िगरेशन मोड पे आते हैं और राउटर OSPF 30, ये ब्रांच फोर है। ब्रांच फोर पे क्या होगा?
dot one dot one dot
Network one dot one dot one dot zero.
zero zero zero
आप लोग अगर सबनेट मास्क को लेकर या स्लैश बिट को लेकर कंफ्यूज हैं तो ये एरिया जीरो, एक मिनट मैं दिखाता हूँ कैसे आप कर सकते हो। नेटवर्क में ऐड करता हूँ, दूसरा network two dot two dot two dot zero हो जाएगा और
zero area two area area two
area to में हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे कहने का मतलब जब भी ऐसे लगे कि ये कुछ इधर उधर चीज हो रही है, ट्वेंटी भी यहाँ पे ट्वेंटी भी ऐड कर देते हैं, twenty zero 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 dot two five five two five five.
area
अब देखो यहाँ पे ऐसे होगा, राइट,
यस सर, समझ में आ गया सर।
एरिया जीरो में। अगर कभी भी एरिया को लेकर वो हो तो सो स्पेस थोड़ा सा कंफ्यूज नहीं होना, जस्ट इसको समझना। स्लैश ट्वेंटी फोर जहाँ पे आ रहा है वहां पे उसके अकॉर्डिंग मैनेज कर लेना, ठीक है।
ठीक है सर।
बाकी थर्टी टू भी है तो एक्टिवेटेड बिट है, नेटवर्क हमें यहाँ पे देखना है, ठीक है,
submit
नेटवर्क, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग ये है, बस कोई दिक्कत नहीं। ये हो गया सारा कॉन्फ़िगरेशन। ब्रांच टू हमारे पास है, ब्रांच टू पर जाने की जरूरत है हमें, तो रूट इधर से लेकर जाना है, तो I think इसको इग्नोर कर सकते हो, लेकिन ठीक है अब कॉन्फ़िगर हो ही रहा है तो इसको कॉन्फ़िगर कर देते, क्योंकि इसके पास ये भी तो पाथ हो सकता है इधर जाने के लिए, क्यों जब कॉन्फ़िगर हो ही रहा है तो। तो टू वाले के पास कितने रूट बनेंगे? दो।
दो रुपये sir.
कौन कौन से?
One ninety two sixteen dot hundred dot zero
area
zero
network दूसरा हमारा
twenty dot zero dot zero dot one
area
zero
okay. पांचवें राउटर पर हमारा जो कॉन्फ़िगरेशन है क्या होगा?
two dot two dot two dot zero two
इधर मैंने कर दिया आई थिंक एरिया टू,
हम्म
नहीं अभी हुआ है, देख रहे हो ना, तुरंत ही एडजेंसीज वगैरह को अपडेट दे रहा है, राइट।
यस।
और एक और हमें इधर पाथ अपडेट करना है, network space fifty
Fifty dot dot twelve dot
fifty वाला, fifty twelve
twelve one twenty
one twenty dot
one twenty dot zero
zero,
area.
तो सक्सेसफुल होना चाहिए, हाँ
Yes sir.
ठीक है। बाकी अब मॉनिटरिंग वगैरह के थ्रू हम लोग इसके अंदर काफ़ी चीज़ें चेक कर सकते हैं। और अगर मान लिया कि मैं अपने इस पीसी से जो ट्रैफिक सेंड हो रहा है उसको देखना है, तो मैं इस पे राइट क्लिक करके कैप्चर कर सकता हूँ इसको, और जो भी मैसेजेस यहाँ पे डिफ़ॉल्ट हैं या बाय डिफ़ॉल्ट देखो क्या मैसेजेस हो रहे हैं, OSPF hello packet send हो रहा है,
Hmm
टू टू फोर नॉर्मल अपडेट में two two four zero zero five इस्तेमाल कर रहा है।
yes sir.
कोई अपडेट होगा तो किसका लेगा डी आर बी डी आर के लिए, सिक्स की IP.
Six.
Hello packet, hello packet, hello packet, reply, reply, hello packet, reply, hello packet, कहाँ से हो रहा है ये देख सकते हो। Two hundred, one twenty, hundred, one, clear है। हेलो पैस, हेलो मैसेज ऑटोमेटिक एक पर्टिकुलर टाइम पे ये मैसेज नॉर्मल अपडेट हो रहा है। तो ब्रॉड हमारा जो डेस्टिनेशन है वो two two four zero zero five काम कर रहा है ना, जो कि थियरी में बताया गया था। अब अगर मान लिया कि हम पिंग मैसेज सेंड करते हैं, पिंग मैसेज, तो यहाँ पे पिंग मैसेज हमारा अपडेट हुआ। अब देखो पिंग मैसेज जब अपडेट हुआ आईसीएमपी तो टू हंड्रेड से पैकेट आया किधर, फिफ्टी, मतलब लास्ट होस्ट के लिए, और आईसीएमपी मैसेज है, सब कुछ प्रॉपर तो काम हो रहा है और ये अपडेट सारी चीजें मैनेज कर रहा है। इवन देन ट्रेस रूट कर सकते हो, और ट्रेस रूट में T R A C E tracert space fifty dot one two dot one two zero dot two, इसमें trace only, trace fifty dot one two Race fifty one two one two zero two. तो किधर से इसने पैकेट भेजा, इधर देखो अपडेट में सिस्को पैकेट ट्रेसर में भी आप देख सकते हो कौन सा प्रोटोकॉल इस्तेमाल किया,
यूडीपी।
यूडीपी। और यूडीपी, यूडीपी और डिटेल भी देख रहे हो आप यहाँ पे। एंड इसने 200 का मैसेज इधर से लिया और अगला इसको इसने बनाया 11 150 150, यही हो ही सकता है और कोई पाथ है ही नहीं, राइट। अब इसके पास यहाँ पे 192 है और 111 है, तो इसने किसको चूज किया, 111 को, है ना। और 111 के बाद इसने किसको चूज किया, 22, और फाइनल, मतलब कि ये जो रूट इस्तेमाल कर रहा है ये बेस्ट रूट का वेरी कर रहा है।
हम्म one one two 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 two
अगर ये डाउन हो जाएगा तो ये इधर से सेंड कर सकता है, राइट।
same हो सकता है।
लेकिन इसने प्रायोरिटी या हाईएस्ट वैल्यू किधर से, मतलब लीस्ट कॉस्ट किधर से निकाला, ये नीचे, तो कैलकुलेट करेंगे तो I think इधर ही आपको प्रायोरिटी बेस्ट मिलेगा, डायरेक्टली यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ, यहाँ पे आपको एक और पोस्ट अन एक्स्ट्रा आ रहा है और कहीं ना कहीं कॉस्ट वैल्यू में फर्क आ ही जाएगा, राइट।
साथ में।
तो ये इस बेस पर काम कर ही रहा है, आप देख सकते हो। तो बस ये सारी चीज़ें हैं, और भी आप मॉनिटरिंग वगैरह देखना चाहते हो तो वायरशार्क को लगा के रखो और इसके पैकेट्स वगैरह को यहाँ पे देखना स्टार्ट कर सकते हो। ओके, बीजीपी कर लें,
ये सर।
सर कितना टाइम लगेगा?
आ- एक घंटा, आधा एक घंटा वो भी लगेगा इसमें कुछ।
ओवरफ्लो हो जाएगा।
सोना ही तो है।
कर लेते।
<laughs> खाना नहीं खाया अभी आप लोगों ने?
हाँ
मैं तो दो तीन बजे तक अभी उठ, उठना है, फिर पकाएँगे खाएँगे रात के दो तीन चार बजे तक। अच्छा ठीक है, चलो कल ही कर लेते हैं, ठीक है। तो
फिर सर ऑफिस भी जाना होता है ना।
फिर सर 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 के ऊपर से भी निकल जाएगा ना सर, इकट्ठा हो जाएगा।
हाँ, हमको हमको नहीं जाना रहता, हमको सोना ही है तो हम अब बस। ठीक है।
सर आप गुड़गांव में रहते हैं क्या सर?
नहीं, उधर नहीं रहते हैं।
सर आप कितने बजे सोते हैं सर?
<laughs>
कोई पर्टिकुलर टाइम नहीं, कभी चार बज जाता है, पाँच बज जाता है, आठ नौ बजे, आठ बजे से पहले, आठ बजे तक उठ भी जाते हैं।
तो उधर भी तो सर इधर भी
हम्म
तो दो तीन दो घंटे तो हो रहे हैं, दो है।
नहीं, चार पाँच बजे के मतलब आठ बजे का तीन चार घंटे आराम से, तीन चार घंटे, पाँच घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे।
Okay sir.
राउटर आईडी वगैरह भी आपको इसमें से देखना है, है ना, कि हमारा राउटर आईडी वगैरह क्या चल रहा है, तो आई थिंक देख सकते हो आप, है ना। इसको तो हमने चेक ही नहीं किया। जैसे राउटर वन पे enable show space IP space route, इसकी troubleshooting देख लो आप। तो क्या दिखा रहा है यहाँ पे, OSPF मीन्स OSPF लगा हुआ है, आईए मीन्स यहाँ पे लिखा हुआ है inter area, right, inter area के लिए है, और एक्सटर्नल एरिया के लिए जो होगा वहाँ पे वो डिटेल मिल जाएगी। Show space IP space protocol space OSPF यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं या एंटर कर सकते हैं, बाकी डिटेल आप यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे जो राउटर नेबर डिटेल पूरा डीबीडी इंफॉर्मेशन वगैरह में देखो, ये पूरा इंफॉर्मेशन रखा है, वन वन जीरो प्रोटोकॉल आईडी पे काम कर रहा है, है ना। तो ये अपडेट अपना रखा हुआ है। इवन देन अभी यहाँ पे राउटर आईडी देखो क्या लिखा हुआ है, ये two hundred one fifty one hundred dot one, है ना। तो मैंने जो यहाँ पे डायग्राम अभी दिखाया था उसमें से यही तो था, इसका स्क्रीनशॉट किधर गया, है ना। तो इसमें से राउटर आईडी कौन बना, हाईएस्ट राउटर उसका ये, ठीक है, हाईएस्ट आईपी राउटर आईडी का वर्क कर रहा है। तो इसी तरीके से हमारा इलेक्शन होता है। बाकी समरी वगैरह भी, टोपोलॉजी वगैरह के अंदर क्या इंफॉर्मेशन है, तो show space IP space protocol space and then topology enter. Topology के बाद नेम पूछ रहा है, तो इस इंफॉर्मेशन के बारे में पूछ रहे हैं यहाँ पे, इसके आगे नो।
इसके समरी इंफॉर्मेशन को यहाँ पे देख सकते हो। तो बस show space IP space question mark लगा के ओएसपीएफ से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन देखना है वो देख सकते हो। अपडेट टाइमर, हेलो मैसेज वगैरह भी यहाँ पे दिखाएगा, कहीं पे होगा, इसको देखेंगे तो ठीक है, इसको देखना। और आई थिंक इसमें कुछ वो नहीं है, एल एस ए मैसेज है तो उसकी कभी जरूरत नहीं पड़ेगी आपको I think. Okay, good night.
Good.